मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आज फिर आप सभी का हिंदी कक्षा में स्वागत है और हम एक नई कविता याद करेंगे काले बादल बादल आपने देखे ना बेटा जब भी बादल आते तो वो कैसे हो जाते काले काले ग्रे से कलर किये ना उधर से उधर से आस्मान नीला और उस पे बादल काले काले हैं ना देखा है ना आपने फिर जब बादल काले आते तो फिर कैसा मौसम होता है बहुत अच्छा मौसम होता है और मोर भी क्या होता है ये देखकर फितेज देज बोलने लगता है कि बादल आ रहे है और बादल आने से क्या होता है बेटा बादल आने से वर्षा होती है पानी बरसता है और जो पानी बरसता है तो मोर अपने पंक फैला कर डांस करता है नाचता है यह देखे यह मोर है ना इसने अपने पंक देखे फैला ले और बादल को देखके बोल रहा ह काले बादल करते शोर, देखो नाच रहा है मौर, धोलक बाजे धम धम धम, सारे नाचे चम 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 काले बादल करते शोर, देखो नाच रहा है मौर, धोलक बाजे धम धम धम, सारे नाचे चम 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 है ना, तो जब बादल, काले बादल जब आते तो शोर तक अवाज होती है ना, तो वैसे ही काले बादल क्या कर रहे हैं, शोर मच आ रहे हैं, और मौर उसको देख करके नाच रहा है, खुश हो रहा है क्योंकि बारिश आने वाली है, और जब धोलक बज रही है, सब खुशी म तो उसमें भीगो तो फिर बहुत मज़ा आता है है ना पर आप लोग मत भीगने जाएगे आप लोग अभी बीमार पढ़ जाएंगे क्योंकि मौसम बहुत कराब चल रहा है है ना चलो फिर से पढ़ते हैं हम लोग काले बादल करते शोर देखो नाच रहा है मोर ठोलक बाजे धम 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 सारे नाचे चम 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 ठीक है है ना बहुत बढ़िया पोयम और बहुत जल्दी से याद होने वाली तो सब बच्चे बहुत जल्दी से याद करके सुनाएंगे ठीक है चलो हम लोग फिर मिलेंगे तब तक के लिए टाटा बाई बाई